के तहत देश भर में एक करोड़ चौदह लाख लाभार्थियों को घर दिए जा चुके हैं। मध्य प्रदेश में अब तक सत्रह लाख परिवारों को इस योजना से फ़ायदा मिल चुका है। पीएम मोदी कार्यक्रम के दौरान वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए ही गृह प्रवेशम में शामिल होंगे। इस आयोजन में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी शामिल होंगे। 20 नवंबर 2016 को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण शुरू की गई थी। योजना में लाभार्थियों को 100 फ़ीसदी अनुदान राशि के रूप में एक लाख बीस हज़ार रुपए दिए जाते हैं। इसका 60 फ़ीसदी हिस्सा केंद्र सरकार वहन करती है, जबकि 40 फ़ीसदी राज्य
की सेवा आरंभ की गई थी और इस तरह से येलो, रेड, ग्रीन, ब्लू और तमाम, चाहे मजेंटा लाइन हो चाहे ग्रे लाइन हो, इन तमाम लाइनों पर मेट्रो सेवा आरंभ होते होते अब जो आज एक लाइन बची थी जो एक्सप्रेस वे है, जो नई दिल्ली से लेकर द्वारका के बीच में जो एयरपोर्ट एक्सप्रेस वे लाइन है, उस लाइन पर भी आज सुबह छः बजे से दिल्ली मेट्रो की सेवा फिर से बहाल कर दी गई है। अगर दिल्ली मेट्रो के भीतर की बात की जाए तो मैं आपको बताना चाहूँगा निखिल, यहाँ पर ख़ास तौर पर सबसे पहले जब भी यात्री पहुँचता है तो उसकी थर्मल स्क्रीनिंग की जाती है, उसके बाद उसको हैंड सैनिटाइज करवाया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे नियम हैं जो यहाँ पर दिल्ली मेट्रो ने लगाए हुए हैं। जैसे ही आप मेट्रो स्टेशन में पहुँचेंगे तो इस तरह के जो नियम हैं, चाहे मेट्रो परिसर में सभी यात्रियों को मास्क पहनना अनिवार्य बताया गया है, हैंड सैनिटाइज और थर्मल स्क्रीनिंग बहुत ज़रूरी है। यात्रा के लिए स्मार्ट कार्ड का ही प्रयोग यहाँ पर किया जा सकता है, केवल कैशलेस को बढ़ावा दिया गया है। लिफ्ट और एस्केलेटर का उपयोग करते समय सामाजिक दूरी बनाए रखने की बात की गई है और मेट्रो के भीतर एक सीट छोड़कर एक सीट पर बैठने की बात की गई है और तमाम सुरक्षा सामानों को भी यहाँ पर कहा गया है। और मेट्रो की तरफ से अपील की।
जी। था। पहले चरण के तहत रैपिड मेट्रो और yellow, blue, pink, red, violet और ग्रीन लाइंस पर मेट्रो ट्रेनों का संचालन निश्चित अवधि के लिए शुरू किया गया। अब दूसरे चरण में मेजेंटा और ग्रे लाइंस पर मेट्रो सेवा की शुरुआत।